अपने परमपूजी गुरुजी प्राताइश्माणिय वेदमूर्ति दपवनिष्ट गीता उपनिशाद पुराण और धमसास्त के विशेशक्य प्रफेसर पंडित भगवत सर्लसोकल जी के साथ में आप सभी का अवस्ति जाहिर विदे राटमी योगा एंड इस्पिरिचुल सब्सक्राओं की कारका सिखा रहे हैं आज उन्चास्वी कारका है तो उसको सरल सब्दों में समझने के लिए चलते गुरुजी की तरफ नमोस्त पनंताय सहस्र मूर्तय सहस्र पादाक्ष शिरो रुगाहवे सहस्र नामने पुरुशाय शाष्वते शाहस्र पूर्टी उधारडे नमाः प्रिश्नाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक लेशनासाय गोविंदाय नमाः इस चैनल से संबत्न सभी विद्व सभी जिग्या सुचात्र बंद्व सहरदे सचर बंद्व एविस चैनल के संस्थाफ़क पता पूंदख आचारे अरी हरदें पिस्ति जी आप सभी का सांक्रशास्त्र के विचार परमपरावे स्वागत हैं आज हम लोग 59 कारिका पर विचार कर रहे हैं अग्यां जो परिये की जो पांच भेदों का कथल हुआ उनमें एकादश इंद्रियों के मकाब जो है अशक्ति के और 28 भेद क्या हो सकते हैं उस पर चर्चा है एकादशेंद्रिया वधाह सह बुद्धि बधाई रशक्ति रुद्धिश्टाव थाई सत्ता तशमद्धा मुद्धेर विशयाद विशयाद तुष्टि सित्धी नम तात पर यह है कि एकादशेंद्रिया वधाहा तो उद्धि के अपने स्वरू बगत उपखातों के साथ जो ग्यारह इंद्रियां हैं अर्थात पंच कर्म इंद्रियां पंच ज्यान इंद्रियां और मन तो इन ग्यारह इंद्रियों के जो उपखात हैं अर्थात ज्यारह इंद्रियों के उपखात से उपगात गहें उनको हम अशक्ति शक्त से जान उप इसले लिखाया कि बुद्धि बधाई स्व एका दशत्रि बधाहा बदात अनहें उपखाता है तो क्या कहे जाते हैं वो अशक्ति कहे जाते हैं और सब्त दश अब अधाह बुद्धेह विपरियाद तुष्टि सित्धिनव और बुद्धि के जो यह सब्त दश उपखाते हैं बुद्धि के जो यह सब्त दश उपखात हैं वो उपखात तुर्ष्टि और अश्ट सित्धि के विपरिये से वह जो है सब्त दश स्वरुप होते हैं यह इनका कतल है इसकी ब्याग्या आचारवाच अश्टि करते हैं इंद्री वधत से ग्रहा बुद्धि वध हेत उत्पेलतु अशक्त देद पूरणत पेलतु इंद्री वध का जो ग्रहण है वो इसकारण किया गया है कि उद्धि के बधों का वह हेतु है उसका कारण है नो कि न तु अशक्ति वेद पूरणत पेल वह अशक्ति वेद को पूरण करने के लिए नहीं है कि अर्था उसमें वो परिगणित करने के लिए नहीं है कि एकादस इंद्रिय बधा है पाधिर्यम कुष्ठितांधत्त्तम जडता जिग्रता तथा पूकता कौंण्य पंगुत्ते कई लैप्यों दावर्त बंदता है बुद्धि एकादस शिंद्रिय के जो उपघात है वो क्या है तो उनकी चर्चा इससे की गई है कि बाधिर अर्था गुंगा कुष्ठिता कुष्ठिता का मतलब कोड़ बगएर होना अंधत्त्तम अंधापन जडता जडता होना और अजिक घ्रता अर्था घ्रानिंद्री नश्ट हो जाना मूकता जो है जो ए उसका गुंगा होना कौण्य और माने काना होना और अपंगुता पंगुता बादे लंगड़ा होना और प्लाइब्य नकूं सकता होना और जो है उद्धावर्त मंदता अर्था घुदादोस ओना और मन का जो है मन का प्रमाद तो यह जो है यह क्रमशा इंद्रियों के दोष्ट जैसे वहिरापन यह करणेंद्री का दोष्ट को जो है यह कुष्ठता यह हांत पैर का दोष्ट अंधता आखों का दोष्ट जड़ता जो है वह बुद्धी का है दोष्ट आजिर्वता जो है करणेंद्री जो है ग्राणेंद्री का दोष्ट मुगता जो है वागिंद्री का दोष्ट है और इसी प्रकार जो है कंड का तत् का गूंगा मन का दोश और आवर्त अवर्त ये जो है उदाइंद्री का दोश है और इसी प्रकार मन्दता जो है इनी के कारण जो है बुद्धी की अशक्ति अपने ब्यापार में बंती है और ये जो एकादश हेतु है इनी के द्वारा ये एकादश ये जो है बुद्धी के अशक्ति की करी गई है और 양श्ड़ी का जबआए है और रहेतु और रहेतु मानिक के अभेद भी अक्षा होने के कारण इनका सामा नादी करणा होता है और इन्द्रि निगे समार्थ भी वही रहता है। इन्दरि के दोश भी रहते हैं। और इन्दरि को दोश और उसके अफ्यीक को गुद्धीबद इस प्रकार इंद्रीबत वाद था इंद्रिया सामर्त की जो हीनता वही है गुद्धी का अशक्ति उसको कहने के बाद यहां पर स्वरूपता उसके अशक्ति को कह रहे हैं कि बुद्ध बिधाई सहु बुद्धि बद के साथ अशक्ति बुद्धे स्वरूपता बदा बुद्धी के स्वरूपता कितने बद होते हैं टोफार कैसे होते हैं विपर्यात तुस्टी सित्टी न उनके विपरीत होने से थे कियों कैसे के तुस्टयह ना बद हा तुस्टी के नव भेद होते हैं तत भी परियायात निरूपणात नवधा और तत भी परिया के निरूपण से भी वो नौ प्रकार के होते हैं, एवन सिध्या अश्टव और अश्टशित्व होते हैं, उनका भी परिया भी जो है, वो अश्टव होता है, तो इस प्रकार जो है, इंद्रियों के दो सशे उपन जो भुदी की अशक्ति हैं उन्स प्रकार जो है जैसा पूर में कहा गया कि तुष्टी के भे जो निजीट感 को पेनोंTION प्रकार के हैं उसके पहले तुष्टियां नओ इसे प्रकार सित्यां आठ हैं उनसे असित्यां भी वह आठ हैं तो इनकी सब की संख्या यह पर्याप्त इस तरह से बनती है तो इस प्रकार यहां पर इंद्रिय घात और गुद्दिवत के साथ अशक्ति के गुश्वे में इसमें बड़े ही सुन्दर ठंग से आचारे सब्सक्राइब करें आपका दिल सुन्हों धन्यवाद